हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ ईश्वर की दया से आप सब अपने घरों में स्वस्थ, सुरक्षित और खुश होंगे और साथ ही पढ़ाई भी कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ पंद्रह मुहावरे का अध्ययन करेंगे। मुहावरा मूलतः अरबी भाषा का शब्द है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अभ्यास, या हम कह सकते हैं बातचीत करना या उत्तर देना। हिंदी में ऐसे वाक्यांश को मुहावरा कहा जाता है जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, हिंदी में ऐसे वाक्यांश को मुहावरा कहा जाता है जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं। मैं कुछ वाक्य आपके सामने पढ़ रही हूँ। मिठाइयाँ देखकर दीपिका के मुंह में पानी भर आया। ताजमहल की सुंदरता देखकर सभी दंग रह गए। बच्चों, इन दिए गए वाक्यांशों के अर्थ को आप समझिए। मुंह में पानी भर आना का भर आना, इसका अर्थ है खाने के लिए मन ललचाना, और दंग रह जाना, इसका अर्थ है आश्चर्यचकित हो जाना। कुछ वाक्यांशों के अर्थ सामान्य न होकर विशेष होते हैं और विशेष अर्थ देने वाले ये शब्द समूह मुहावरे कहलाते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हिंदी में ऐसे वाक्यांश को मुहावरा कहा जाता है जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ देते हैं। यहाँ भी हम यही चीज़ देख रहे हैं कि कुछ वाक्यांशों के अर्थ समान न होकर विशेष होते हैं और विशेष अर्थ देने वाले जो शब्द समूह होता है उसी को मुहावरा कहते हैं। मुहावरे को अगर कहा जाए कि हम थोड़े शब्दों में कैसे परिभाषित करेंगे या मुहावरा किसे कहते हैं, तो आप इसका उत्तर दे सकते हैं कि ऐसे शब्द समूह जिनका प्रयोग विशेष अर्थ में होता है उन्हें मुहावरा कहते हैं। ऐसे शब्द समूह जिनका प्रयोग विशेष अर्थ में होता है उन्हें मुहावरा कहते हैं, या हम कह सकते हैं कि भाषा में विशिष्ट यानी विशेष या विशिष्ट अर्थ प्रकट करने वाला शब्द समूह मुहावरा कहलाता है।
खास चीज़ और है कि मुहावरों का एक विशेष अर्थ होता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि मुहावरों के प्रयोग से भाषा सुंदर व प्रभावशाली बनती है। और तीसरी चीज़ है कि विशेष अर्थ के कारण मुहावरेदार भाषा सबको अच्छी लगती है। पहली चीज़ थी कि मुहावरों का विशेष अर्थ होता है। दूसरी चीज़ मुहावरों के प्रयोग से जो हमारी भाषा है वो सुंदर व प्रभावशाली बनती है। और तीसरी चीज़ है कि विशेष अर्थ के कारण मुहावरेदार भाषा सबको अच्छी लगती है, बोलने में भी और सुनने में भी। बच्चों, अब हम कुछ मुहावरे देखेंगे। कुछ मुहावरे हैं, उनके अर्थ और उनके, उनका वाक्य प्रयोग देखते हैं। जैसे पहला मुहावरा है, आँखों का तारा, बहुत प्यारा। वाक्य है इसका, रमेश सब लोगों की मदद करता है, तभी तो वह सभी की आँखों का तारा है। दूसरा मुहावरा है, दांत खट्टे करना। अर्थ है बुरी तरह हरा देना। वाक्य है, लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों की सेना के दांत खट्टे कर दिए। तीसरे नंबर पे एक मुहावरा है, अंगूठा दिखाना। इसका अर्थ है साफ मना कर देना। वाक्य है, किताब मांगने पर मेरे मित्र उमेश ने मुझे अंगूठा दिखा दिया। चौथे नंबर पर एक मुहावरा है, कान भरना, जिसका कि अर्थ है शिकायत करना। वाक्य है, मेरे भाई ने मेरे खिलाफ मेरी माँ के कान भर दिए। पांचवा मुहावरा है पीठ थप थपाना, जिसका अर्थ है शाबाशी देना। वाक्य है इसका, युद्ध जीतने पर सेनापति ने सैनिकों की पीठ थपथपाई। तो बच्चों, आपने ये जो पांच मुहावरे देखे, आँखों का तारा, दांत खट्टे करना, अंगूठा दिखाना, कान भरना और पीठ थपथपाना, तो ये मुहावरे हमारे शरीर के अंगों पर आधारित थे। आपने ध्यान दिया, ये हमारे शरीर के अंगों पर आधारित थे, जैसे कि आँख, दांत, अंगूठा, कान और पीठ। अब हम और कुछ मुहावरे देखते हैं।
इसमें पहला जो मुहावरा है, कुछ और जो मुहावरे हैं आगे के बच्चों, पहला है हवा से बातें करना, अर्थ है तेज दौड़ना। वाक्य है कुछ ही क्षणों में जानवी की साइकिल हवा से बातें करने लगी। दूसरा मुहावरा है लाल पीला होना, जिसका अर्थ है बहुत गुस्सा होना। वाक्य है कमरे में सामान बिखरा देख पिताजी लाल पीले हो गए। तीसरा मुहावरा है घी के दिए जलाना, इसका अर्थ है खुशियाँ मनाना। वाक्य है दौड़ प्रतियोगिता जीतने पर रोमी ने घी के दिए जलाए। चौथे नंबर का यहाँ पर मुहावरा है घोड़े बेचकर सोना, अर्थ है निश्चिंत होना। वाक्य है परीक्षा के बाद दमनप्रीत घोड़े बेचकर सो गया। पांचवा मुहावरा है यहाँ पर पाँचवें नंबर का नौ दो ग्यारह हो जाना, अर्थ है भाग जाना। वाक्य है पुलिस को देखकर चोर नौ दो ग्यारह हो गया। छठवें नंबर पे मुहावरा है नानी याद आना, अर्थ है बहुत परेशान होना। वाक्य है परीक्षा में कठिन सवाल देखकर गौरी को नानी याद आ गई। सातवें नंबर पे फूलाना समाना, अर्थ बहुत प्रसन्न होना। वाक्य नई साइकिल देखकर रोशन फूला ना समाया। और आठवें नंबर पर है आसमान सिर पर उठाना, अर्थ है बहुत शोर करना। कक्षा में अध्यापिका के ना होने पर बच्चे आसमान सिर पर उठा लेते हैं। तो बच्चों, हमने कुछ और मुहावरे देखे। इनमें था जो पहला था हवा से बातें करना, फिर था लाल पीला होना, घी के दिए जलाना, घोड़े बेचकर सोना, नौ दो ग्यारह हो जाना, नानी याद आना, फूलाना समाना और आसमान सिर पर उठाना। और इनके अर्थ भी हमने देखे।
और साथ साथ आज हमने देखा कि जो मुहावरा होता है तो उसके लिए हमने क्या देखा कि शब्दों का अर्थ वही ना होकर विशेष अर्थ जो देता है वो मुहावरा कहलाता है। यानी मुहावरों से जो बच्चों क्या होती है, हमारी जो भाषा होती है वो प्रभावशाली बन जाती है। हम कह सकते हैं कि विशेष अर्थों के लिए क्या है, मुहावरे का प्रयोग किया जाता है कि भाषा में विशिष्ट अर्थ जब प्रकट किए जाएं तो मुहावरे का प्रयोग किया जाता है। मुहावरा ऐसा शब्द समूह है जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को व्यक्त करता है। तो हमने इससे पहले पांच मुहावरे अपने शरीर पर, अंगों पर आधारित देखे थे और उसके बाद कुछ और हमने मुहावरे देखे। बच्चों, इन मुहावरों के अर्थ आप लोग याद कर लीजिएगा, मुहावरे याद कर लीजिएगा और साथ ही इस पाठ के जितने भी अभ्यास कार्य हैं वो आपको स्कूल वेबसाइट पर मिल जाएंगे। उन्हें देखकर अपनी कॉपी में लिखें और याद करें। आशा करती हूँ कि आज का जो पाठ है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा।